श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। हम सबको पता है कि नवरात्रि का बहुत ही प्यारा सा महीना चल रहा है और आ गई है नवरात्र की panchami तिथि, साथ ही साथ इस दिन सोमवार भी है जो कि इस महीने को और भी खास और भी पवित्र बनाता है। काफ़ी ज़्यादा लोग के मैसेज थे भैया कि जो आम की कोमल 11 पत्तियों का उपाय है, पूज्य गुरु जी ने अपनी कथा में बताया था, उसे आप ठीक से समझा दें कि जो हमें शहद लगाना है वो कौन से साइड लगाना है, लेफ्ट साइड लगाना, राइट साइड लगाना, शिवलिंग पे कहाँ पे रखा है, जिससे हमारे घर में धन संपदा हमेशा बनी रहे, कभी भी पैसों की कमी हमारे घर में ना हो। नवरात्रि का ये panchami तिथि आपके जीवन में धन को लेकर आएगा। इस उपाय को जरूर करिएगा जो कि पूज्य गुरु जी की कथा से सुन के अच्छे से समझाऊंगा, है ना। देखो बहुत ही प्यार से समझा रहा हूँ, इसलिए बहुत ही ध्यान से सुनिएगा चीज़ों को, क्योंकि इसमें थोड़ी सी कॉम्प्लिकेटेड चीज़ें हैं। वो ये चीज़ है कि जैसे कुछ लोग गलतियां क्या करते हैं कि जब वो आम की डंडियों को लेने जाते हैं, नहीं पहले सबसे पहले समझ लो कि कुछ लोग कहते हैं भैया हमें आम की 11 पत्ती को लेना है या फिर हमें 11 डंडियों को लेना है। तो ध्यान रखिएगा, आपको 11 पत्तियों का इस्तेमाल नहीं करना, यहाँ पे हमें आम की 11 डंडियों को लेना है। अब डंडियों को लोगे कैसे, उससे पहले समझ लो कि हमें कौन सी पत्तियों को लेना चाहिए। गुरु जी की कथा अगर आप लोगों ने ध्यान से सुनी होगी तो आपने सुना होगा, उन्होंने कहा है हमें कोमल पत्ती लेना है। कोमल पत्ती का मतलब क्या है, कोई भी पत्ती जब पुरानी हो जाती है तो वो कड़ी हो जाती है, बहुत टाइट हो जाएगी। वो पत्तियों के डंडी को नहीं लेना, आपको लेना होगा ऐसे जो नई नई कोमल पत्तियां नहीं निकलती हैं आम में, वैसी वाली पत्ती को लेना है, ठीक है ना। अब पत्ती का मतलब क्या हुआ कि उसके ये वाले जो डंठल होते हैं ऐसे ऐसे पूरा तोड़ लेना, बार बार नहीं तोड़ना, एक ही बार तोड़ेंगे। जैसे मान लो कि इसको तोड़ा आपने तो इतनी बड़ी डंडी इसमें निकली है, इस इतनी बड़ी डंडी को जो पत्ते होंगे आम के, उसको तोड़ करके आम के पेड़ के नीचे फेंक देना, और जो डंडी बचेगी इस डंडी का आपको 11 पार्ट करना है, बहुत छोटे छोटे, बहुत बड़े बड़े मत लेना, छोटे छोटे 11 पार्ट कर लेना। अरे समझ रहे हो मेरी बात को ना। तो 11 ऐसे छोटे छोटे टुकड़े कर लिया। अब इन टुकड़ों को आपस में बांधना है। कैसे बांधना है, एक फोटो और देखो, दिख रही है फोटो आपको। इसी तरीके से इसमें तो बहुत सारी डंडियां हैं, इतनी डंडियां नहीं, आपको बहुत 11 डंडियों को लेना है और किसी भी एक साइड बांधना है, चाहे तो लेफ्ट साइड बांध सकते हो या फिर राइट साइड में। और कौन सी चीज़ों से बांधना है, जो हम लोग अपने हाथों में रक्षा सूत्र बांधते हैं, आप चाहो तो उससे बांध लो। मार्केट में वो मिलता है कच्चा धागा, आप चाहो तो कच्चे धागे से बांध सकते हो, जो भी आपको मिल जाए आप बांध लेना। दोनों साइड नहीं बांधना, किसी भी एक साइड, चाहे तो इस साइड बांध लो या फिर इस साइड बांध लो, है ना। इतनी चीज़ें तो आपको समझ में आ गई कि हमें आम की वो कौन सी डंडी को लेनी है और कितनी डंडियों को लेना है और कैसे बांधना है, समझ में आया ना। अब देखो इतने सारे चीज़ों लेने के बाद में आपको ज़रूरत पड़ेगी ऐसे शहद की, ठीक है ना।
देखो, जिस तरफ आपने डंडी को बांधा है, जैसे मान लो कि आपने इस तरफ अगर डंडी को बांधा है तो शहद लगाओगे कौन सी तरफ, इस तरफ। और अगर मान लेते हैं आपने इस तरफ डंडी को बांधा है तो शहद कौन सी तरफ लगाओगे, इस तरफ। यानी जिस तरफ हम डंडी को बांधेंगे कच्चे सूत से या फिर रक्षा सूत्र से, उसके अपोजिट साइड वाले पोर्शन को हम शहद में डुबा देंगे, ठीक है ना। चाहो तो दोनों तरफ डुबा दो, बट कोशिश करेंगे एक ही तरफ आप डुबाना, है ना। डुबा दिया, डुबाने के बाद में इसे लेके पहुंच जाना महादेव के शिवलिंग के पास में। तरीका समझेंगे। सबसे पहला काम आपको करना है कि जिस, जिस तरफ आपने शहद को लगाया है, ठीक है ना, वो शहद वाला पोर्शन महादेव की तरफ होना चाहिए। और उस डंडी को हमें रखना कहाँ पे है, माता अशोक सुंदरी के स्थान पे, ठीक है ना। इस स्थान पे डंडी को रखेंगे, जिस तरफ शहद का मुख है वो शहद वाला मुख महादेव की तरफ होगा। जिस तरफ आपने डंडी को लपेट रखा है, बांधा है, वो किधर होगा, बाहर की तरफ। इतना करने के बाद में आप अपने साथ अपने हाथ में रुमाल लेके जाना। कौन सा रुमाल लेके जाओगे, सफेद कलर का रुमाल लेके जाना, चाहे वो नया हो पुराना हो। और उस सफेद रुमाल पर जो डंडी में शहद लगा हुआ है उस शहद की मात्र एक बिंदी उस रुमाल पे लगा लेना, है ना। इतना करने के बाद में रुमाल को अपने पास रखेंगे और एक लोटा शुद्ध जल तांबे के लोटे से श्री शिवाय नमस्तुभ्यम का जप करके चढ़ा देंगे। जिस रुमाल में आपने शहद की एक बिंदी लगाई है, अगर आपके घर में कर्ज की समस्या बढ़ रही है, पैसे घर में नहीं टिकते, दुकान नहीं चल रहा, तो जिस स्थान पे रुपए पैसे गहने जेवरात रखते हो उस स्थान पे रख दो। मान लेते हैं इस उपाय को आप इसलिए कर रहे हो कि कोई इंसान आपका पैसा वापस नहीं कर रहा, तो इस शहद की बिंदी लगे हुए रुमाल को अपने जेब में रख करके उस व्यक्ति से एक बार मिल लेना जाकर के, जो व्यक्ति आपका पैसा वापस नहीं कर रहा, तो 15 दिन के अंदर वो व्यक्ति आपका पैसा आपके घर तक खुद पहुंचा के जाएगा, आपको बार-बार फोन भी नहीं करना पड़ेगा, ठीक है ना। करके देखिएगा, नवरात्रि तिथि का ये उपाय बहुत स्पेशल और बहुत प्यारा होता है ना, करके जरूर देखेंगे। आगे बढ़ते हैं इस वीडियो के हम लोग अपने दूसरे उपाय की तरफ, जो कि ये भी बहुत फेमस उपाय है और इसके बारे में भी काफी लोगों ने मुझसे कहा, भैया स्वस्तिक वाला जो उपाय गुरुजी ने बताया था, जिससे अगर हमारे रिश्ते वीक चल रहे हैं, कमजोर चल रहे हैं, या फिर हमारे बेटों की हमारी बेटियों की शादी नहीं हो पा रही है, या फिर शादी हो गई है तो गलत शादी हो गई है, कैसे सुधारना है इन रिश्तों को, उसके लिए एक छोटा सा उपाय गुरुजी ने बताया, उसकी बात भी हम लोग कर रहे हैं, ठीक है ना। देखो, इस उपाय के लिए कोई ज़रूरी नहीं है कि आपको आम का ही पत्ता लेना है, मैंने दिखाया भले फोटो, आप चाहो तो पीपल का पत्ता ले लो, आप चाहो तो वट का पत्ता ले लो, आप चाहो तो आम का पत्ता ले लो, कोई सा भी आपको एक पत्ता लेना, ठीक है ना। पत्ते के साथ में आपको कुछ और चीज़ों को भी लेना है। आपको लेना होगा इस तरीके से कुमकुम रोली, ठीक है ना। यहाँ पे हमें लाल चंदन नहीं लेना, आपको लेना है कुमकुम लेना या फिर रोली ले लेना। इसको लेने के साथ में आपको जरूरत पड़ेगी इस तरीके से हल्दी की। ध्यान रखिएगा, जो हल्दी लोगे वो पिसा हुआ हल्दी लेंगे, चाहे हल्दी लेंगे और या तो आपको क्या लेना है कुमकुम रोली, दोनों तो लोगे। इन दोनों चीजों को आपको क्या करना है, अलग-अलग इनका पेस्ट बनाना गाढ़ा सा, ठीक है ना, बहुत सूखा सूखा नहीं होना चाहिए, हल्का सा पानी डाल के इनका पेस्ट बना लेना।
पेस्ट बनाने के साथ में हमें ज़रूरत पड़ेगी इस तरीके से चावल की, बहुत ज़्यादा नहीं, हाँ दो चुटकी चावल लेना। यहाँ पे मैं दो चुटकी को मार्क कर रहा हूँ, जैसे मान लो एक चुटकी चावल ये है और एक चुटकी चावल ये है, ठीक है ना। एक चुटकी चावल को आपको हल्दी से पीला करना है, मेरी बात सुनिएगा ध्यान से। जो एक चुटकी चावल लिया उसे हल्दी से पीला कर देंगे और जो दूसरी चुटकी चावल लिया है उसको कुमकुम या रोली से अच्छे तरीके से पीला कर देंगे। अब यहाँ मैं पीला करते हुए दिखा तो नहीं पा रहा हूँ, बट ऐसे आपको शो कर रहा हूँ ताकि आप समझ में आ, समझ आ जाओ, समझ रहे हो मेरी बात को, ऐसे कर लेना। अब देखो सारा खेल यहाँ पे स्टार्ट होता है। जो भी आपने पत्ता लिया, चाहे वो आम का पत्ता लिया, चाहे वो पीपल का पत्ता लिया, जो भी पत्ता लिया, उस पत्ते पे दो स्वस्तिक का निर्माण करना, ठीक है ना। एक स्वस्तिक का तो निर्माण करोगे आपको किससे, जो कुमकुम लिया है, रोली लिया है उससे, और दूसरे स्वस्तिक का निर्माण करोगे जो आपने हल्दी लिया है उससे करेंगे। जैसे मैंने बना दिया ना, आप भी ऐसे बना देना। अब इसको बनाने के साथ में आपको दो नियम को फॉलो करना। नियम तो यह है कि मैंने आपको बताया है कि चावल को क्या करना है, आपको दो चुटकी चावल लेना है, एक चुटकी चावल को हल्दी से कलर कर देना, एक चुटकी चावल को कुमकुम रोली से। जिस चावल को हल्दी से आपने कलर किया है वो हल्दी वाला चावल को आपको क्या करना होगा, इस कुमकुम वाले स्वस्तिक के ऊपर आपको एक चुटकी छींट देना है, ठीक है ना। जो आपने कुमकुम से चावल को कलर किया है उसे हल्दी वाले स्वस्तिक के ऊपर क्या करेंगे, छींट देंगे। समझ रहे हो मेरी बात को? कुछ इस तरीके से आपको कर लेना है। फिर आप इस पत्ते को उठाना, आपके घर में जिस व्यक्ति की शादी नहीं हो पा रही या फिर जो व्यक्ति अपने रिश्तों को लेके बहुत परेशान चल रहा है, बहुत ज़्यादा टेंशन में चल रहा है, उस व्यक्ति के हाथों से एक बार टच कराना या फिर उसके हाथों में रख देना। फिर आप इस आम के पत्ते को उठाना, स्वस्तिक बना हुआ, आपके घर के आसपास में जो भी नीम का वृक्ष हो उसके नीचे अगर आप रख करके चले आते हैं तो यकीन मान लीजिए आपके रिश्तों में सुधार आएगा, घर में प्रेम बढ़ेगा और जो शादियां नहीं हो पा रही हैं वो शादियां भी बहुत जल्दी हो जाएंगी, ठीक है ना। करके देखिएगा, इजी सा और आसान सा उपाय था। आगे बढ़ते हैं बस वीडियो के हम लोग अपने तीसरे उपाय की तरफ, जो कि फोटो को ही देख के आपको समझ में आ गया होगा इस उपाय के बेनिफिट क्या हैं। कि अगर आपके घर का कोई भी बच्चा, ठीक है ना, बहुत क्रोध, मतलब ना पढ़ता है ना कुछ करता, सिर्फ दिन भर खेलना, दिन भर फ़ोन चलाना, अपशब्द भाषा का इस्तेमाल करना, एक दूसरों की मतलब इज्जत ना करना घर में, ऐसे कंडीशन अगर आपके बच्चे के साथ में या फिर घर का कोई सदस्य, चाहे आपके हस्बैंड हो चाहे आपकी वाइफ हो, तो इस उपाय को करेंगे। उससे पहले जल्दी से काम करेंगे, छोटा सा वीडियो को लाइक करिएगा। मेरे जितने भी भाई बहन आवाज़ मेरी पहली बार सुन रहे हैं, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करेंगे, ठीक है ना। देखो समझने की कोशिश करते हैं, गुस्से का ये उपाय है, घर में आपके प्रेम आएगा, बहुत ध्यान से सुनिएगा। इसके लिए आपको लेना है शहद। नवरात्रि का यह उपाय आप चाहो तो नवरात्रि के दिन में कर सकते हो, या फिर अगर नवरात्रि में मान लेते हैं टाइम नहीं मिल पाता है तो आने वाला है अभी बहुत ही स्पेशल से बहुत सारे दिन, चाहे दीपावली में कर लो या फिर किसी भी दिन कर सकते हो, आसान सा है। शहद लेंगे, ठीक है ना। शहद की मात्रा थोड़ी सी ज़्यादा लेंगे, ज़्यादा मतलब क्या हुआ, कम से कम आधी कटोरी शहद तो लेनी ही लेनी, ठीक है ना।
इस आधी कटोरी शहद के साथ में आपको लेना होगा एक रुद्राक्ष, ठीक है ना। कितने मुखी, इस उपाय का नियम बहुत ही हार्ड है, ठीक है ना, कठोर है। इसमें नौ मुखी ही रुद्राक्ष आपको काम करेगा, कोई और रुद्राक्ष आपको नहीं लेना। अगर आपके घर के आसपास में नौ मुखी रुद्राक्ष ओरिजिनल शुद्ध मिल जाता है तब तो ले लो, और नहीं मिलता है तो मेरे पास है nine double zero five six four three three four five. ये रुद्राक्ष आप मुझसे भी मंगा सकते हो। और मैं इस टाइम पे नवरात्रि तक एक ऑफर चला रहा हूं, आपको पता होगा, मैंने दीपा अपने बर्थडे तक किया था, बस लोगों ने कहा तो मैंने थोड़ा सा ऑफर को बढ़ा दिया। अगर मुझसे आप सात मुखी रुद्राक्ष या नौ मुखी रुद्राक्ष लेते हो तो मैं इसके साथ आपको पांच मुखी रुद्राक्ष फ्री में दूंगा, कमल गट्टे की माला फ्री में दूंगा, और प्लस एक चीज मैंने और बढ़ा दिया है, मैं आपको लाल चंदन शुद्ध आपको मैं फ्री में दूंगा। तो अगर आपको चाहिए तो मुझे मैसेज कर देना इस नंबर पर, ठीक है ना। तो नौ मुखी रुद्राक्ष जो आपने लिया है इस शहद के अंदर आपको डाल देना। इस शहद को उठाना, नौ मुखी रुद्राक्ष के साथ में एक तांबे के लोटे में जल भर लेना अपने घर से, और सीधा पहुंचेंगे महादेव के शिवलिंग के पास में। देखो, महादेव का पूरा परिवार शिवलिंग के ऊपर ही विराजमान है, पता है आपको ना। तो ये जो स्थान आपको दिखता है शिवलिंग पे, ये है माता अशोक सुंदरी का स्थान। यहीं पे जो नौ मुखी रुद्राक्ष शहद के अंदर था, सबसे पहला काम क्या करेंगे, उस नौ मुखी रुद्राक्ष को आपको यहां पे माता अशोक सुंदरी के स्थान पे रख करके और जो शहद है उस शहद को इसी रुद्राक्ष के ऊपर गिरा करके अच्छे तरीके से लेपन करेंगे। जब लेपन कर रहे हो तो जो व्यक्ति घर के आपके आपको परेशान कर रहा, बहुत टेंशन में आप हो, उस व्यक्ति की वजह से आप उसका नाम और गोत्र बोलेंगे। उसके बाद में नौ मुखी रुद्राक्ष को अपने पास रख लेना और जो ये शहद आपने लेपन किया है इसको निकाल करके किसी छोटी सी कटोरी में रोक लेना। फिर एक लोटा शुद्ध जल तांबे के लोटे से श्री शिवाय नमस्तुभ्यम का जप करके चढ़ा देना। इस कटोरी शहद को उठाना, आपको उस इंसान को, उस बच्चे को ले जाकर के 11 दिनों तक उस व्यक्ति को अगर आप चटा देते हैं किसी भी चीज में मिला करके, चाहे वो नहीं खाता है, ब्रेड में मिला दो, पानी मिला दो, किसी भी तरीके से उन शहद को 11 दिनों में अगर उस व्यक्ति को आप खिला देते हो, पिला देते हो, तो इंसान सुधर जाएगा। चाहे उसकी कितनी भी खराब आदतें हो, खराब संगति में आ गया हो इंसान, वो धीरे धीरे सुधर जाएगा, ठीक है ना। करके देखना है, बहुत इजी सा आसान सा उपाय था। तो तीन उपाय की हमने बात कर ली, एक आखिरी उपाय की हम लोग बात करने जा रहे हैं और यह उपाय भी आपके लिए धन संपदा का उपाय है, बहुत ही इजी सा। उसके लिए आपको मात्र एक बेलपत्र लेनी है, इससे ज्यादा नहीं लेना। बेलपत्र के साथ में आपको मात्र एक कमल गट्टा लेना है, कमल गट्टे की माला नहीं लेनी। माला मैंने आपको इसलिए दिखा दिया कि अगर आप मुझसे सात मुखी और नौ मुखी रुद्राक्ष लेते हो तो यही माला मैं आपको फ्री में दूंगा, जिसकी कीमत मार्केट में दो सौ से ढाई सौ रुपए है और ये मैं आपको फ्री में दे रहा हूं, ठीक है ना। तो अगर चाहिए तो नंबर मैंने बता दिया है, मैसेज कर देना। तो आपको क्या करना, मात्र एक कमल गट्टा लीजिएगा, उस एक कमल गट्टे को बेलपत्र के बड़े पत्ते के ऊपर रख करके एक तांबे के लोटे में जल भर के महादेव की शिवलिंग के पास चले जाना। यह उपाय घर पे नहीं करना है, कहां पे करना है, मंदिर में करना है।
कमल गट्टा रखा हुआ जो बेलपत्र होगा उसे महादेव के शिवलिंग के ऊपर समर्पित करके और आपको एक लोटा शुद्ध जल तांबे के लोटे से रिद्धि सिद्धि का नाम लेना है। किसका स्मरण करोगे? रिद्धि सिद्धि का ध्यान करके अगर आप चढ़ा देते हैं तो आपके घर में कभी पैसों की कमी नहीं हो सकती, हमेशा माँ लक्ष्मी का वास आपके घर में बना हुआ होगा। तो मैंने कोशिश की आप सभी को बहुत ही अच्छा विस्तार से समझाने की। बाकी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करिएगा, कुछ पूछना है नहीं समझ में आया नीचे कमेंट सेक्शन में पूछें, और अगर आपको कुछ भी मंगाना है, नंबर एक बार फिर से बोल रहा हूं, नोट करिएगा, nine double zero five six four three three four five. Offer अभी सिर्फ नवरात्रि तक है, अगर आप और नवरात्रि तक अगर आप मंगा लेते हैं तो आपको फ्री की जो चीज़ें हैं वो आपको मिल जाएंगी रुद्राक्ष के साथ में। बाकी चैनल को तो ज़रूर सब्सक्राइब करना है। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम।